ओम शांति। आज की तारीख है 18-11-2022। आज की बाबा की मधुर मुरली का मुख्य सार है, मीठे बच्चे तुमने जीते जी बेहद के पिता बेहद के बाप की गोद ली है, उनकी संतान बने हो तो बाबा की श्रीमत पर माना बाबा की आज्ञा पर जरूर चलना है, हर डायरेक्शन को अमल में लाना है। प्रश्न है aaj ki murli से, सृष्टि की वानप्रस्थ अवस्था कब से शुरू होती है और क्यों? इस सृष्टि की वानप्रस्थ अवस्था कब से शुरू होती है और क्यों? उत्तर, जब शिव बाबा इस ब्रह्मा तन में प्रवेश करते हैं तब से सारी सृष्टि की वानप्रस्थ अवस्था शुरू होती है, क्योंकि बाबा सबको वापस ले जाने के लिए आए हैं। अब इसे कलयुग का विनाश हुआ के हुआ तो बाबा सबको वापस, हम सब आत्माओं को वापस ले जाने अपने मीठे मीठे घर आए हैं। इस समय छोटे बड़े सबकी वानप्रस्थ अवस्था है, सबको मीठे मीठे घर मुक्ति धाम में वापस जाना है। हम आत्माएं जहाँ से आई थी उस परम धाम में परमात्मा शिव के साथ रहती थी, उसको मुक्ति धाम, निर्वाण धाम, मोक्ष धाम कई नामों से हम जानते हैं। तो उसमें हमको वापस जाना है। तो बाबा कहते हैं तुमको अपने वापस घर मुक्ति धाम में जाना है, फिर वहाँ से फिर जीवन मुक्ति में आना है, माना फिर सतयुग में धीरे धीरे अपने पुरुषार्थ अनुसार आत्माएं धीरे धीरे करके जन्म लेंगी। वैसे भी बाप जब इस ब्रह्मा तन में प्रवेश करते हैं, जब शिव बाबा इस ब्रह्मा के तन में प्रवेश करते हैं तो इनकी आयु 60 वर्ष की होती है। इनकी भी जैसे वानप्रस्थ अवस्था होती है तब शिव बाबा ब्रह्मा बाबा के तन में प्रवेश करते हैं। गीत है aaj ki murli से, मरना तेरी गली में। धारणा के लिए मुख्य सार है पहला, इस संगम युग को बाबा धर्माऊ युग भी कहते हैं। तो बाबा कहते हैं ये धर्माऊ युग है, इस समय तुम्हें धर्मात्मा बनना है, सबका कल्याण करना है, मुक्ति और जीवन मुक्ति में चलने का रास्ता बताना है। मुक्ति में माना परम धाम में हम जब आत्माएं परमात्मा शिव के साथ रहती थी तो उसको मुक्ति धाम भी कहते हैं। जीवन मुक्ति में कैसे परमात्मा द्वारा, परमात्मा शिव के द्वारा जब हम वर्षा प्राप्त करेंगे तो जीवन मुक्ति माना सतयुग में कैसे हम जा सकते हैं, उसका रास्ता, उसमें वहाँ चलने का रास्ता सब आत्माओं को बताना है। दूसरा है हमारी ये गॉडली स्टूडेन्ट लाइफ है। हमें परमात्मा शिव, हमें बेहद का पिता हमारा टीचर पढ़ा रहे हैं, तो हमको ध्यान रखना है हमारी गॉडली स्टूडेन्ट लाइफ है, बेहद का पिता हमको पढ़ा रहा है, इस खुशी में रहना है।
वरदान है aaj ki murli से, योग के करंट की वाइब्रेशन द्वारा किले को मजबूत करने वाले यज्ञ रक्षक भव। जैसे ब्राह्मण फैमिली बढ़ाने की प्लानिंग करते हो, करते हो ना प्लानिंग, कैसे हम बाबा का ज्ञान आत्माओं तक पहुंचाएं, तो अपनी इस ब्राह्मण परिवार को बढ़ाने की प्लानिंग करते हो, योजना बनाते हो। ऐसे अब ये भी प्लान बनाओ कि कोई भी आत्मा ब्राह्मण परिवार से किनारे ना हो जाए, कोई भी आत्मा इस ब्राह्मण परिवार को छोड़ के कहीं ना जाए। किले को ऐसा मजबूत बनाओ जो कोई जा ही ना सके। जैसे चारों ओर करंट की तारें लगा देते हैं ना, तो आप भी योग के वाइब्रेशन द्वारा करंट की तारें लगा दो। बाबा कहते हैं ऐसा योग के वाइब्रेशन फैलाओ जिससे चारों ओर करंट की तारें फैल जाएं। जैसे जब इस यज्ञ के किले को अपने योग के पावरफुल वाइब्रेशन द्वारा मजबूत बनाने का संकल्प इमर्ज हो, तब कहेंगे यज्ञ रक्षक, तब कहेंगे इस यज्ञ की रक्षा करने वाले यज्ञ रक्षक। बहुत सुंदर वरदान है आज का। स्लोगन है aaj ki murli से, ज्ञानी तू आत्मा कौन है? बाबा कहते हैं ज्ञानी तू आत्मा वह है जिसका कर्म लगता तो साधारण है, साधारण होते भी उसकी स्थिति पुरुषोत्तम हो, उसकी स्थिति पुरुषोत्तम के समान हो। aaj ki murli से सम्मान का अभ्यास करेंगे, मैं यज्ञ रक्षक आत्मा हूँ, और इस नशे के साथ करेंगे कि बाबा ने हमें इस यज्ञ के रक्षक के लिए, यज्ञ के रक्ष-, रक्षक बनने के लिए निमित्त बनाया है। तो जितने भी हम ब्राह्मण परिवार में सब आपस में हैं, कोई भी इस यज्ञ को छोड़ के ना जा पाए, कोई भी बाबा का ज्ञान किसी से ना छूटे। तो वो कैसे नहीं छूटेगा, उसकी विधि बाबा ने बताई कि योग के पावरफुल वाइब्रेशन द्वारा ऐसी करंट फैलाओ कि कोई भी उसको पार करके जा ना सके। एक मिनट के लिए मेडिटेशन करेंगे। प्रकृति के सिंहासन पर विराजमान मैं आत्मा, मैं मास्टर शक्ति की सागर आत्मा हूँ। परम धाम से परमात्मा शिव इस संसार को शक्तियाँ देते हुए धीरे धीरे नीचे की ओर आते हैं। आ गए मेरे सामने। परमात्मा शिव से शक्तियों का रंग बिरंगा प्रकाश मुझे आत्मा के ऊपर आ रहा है।
मुझे आत्मा से निकल ये शक्तियाँ चारों ओर के वायुमंडल में जा रही हैं। चारों ओर का वायुमंडल शक्तिशाली होता जा रहा है। यहाँ उपस्थित एक एक आत्मा ईश्वरीय शक्तियों से भरपूर होती जा रही है। मैं शक्ति स्वरूप आत्मा हूँ। मैं शक्ति स्वरूप आत्मा हूँ। मैं शक्ति स्वरूप आत्मा हूँ। इस संसार को शक्ति देने वाली, शक्तियों से भरपूर करने वाली मैं मास्टर सर्वशक्तिमान आत्मा हूँ। ओम शांति।